हेलो, मैं हूं नीतू कुमार और आप देख रहे हैं E24 का Facebook पेज और यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे Bollywood के सबसे हैंडसम हीरो hrithik roshan की। जी हां, hrithik roshan का बर्थडे है और उनके तमाम फैंस जो है उनको जन्मदिन की बधाइयां दे रहे हैं और हमारी तरफ से भी ऋतिक को उनके बर्थडे पर ढेर सारी शुभकामनाएं। hrithik roshan जो हैं Bollywood के सबसे कह सकते हैं हैंडसम हीरो तो हैं ही, लेकिन उतने ही सफल और दिग्गज एक्टर माने जाते हैं। बहुत सारी ऐसी फिल्में उनके खाते में हैं जिसकी बदौलत जो है उन्होंने अपने, अपने आप को Bollywood के अव्वल एक्टर्स में उन्होंने अपने आप को शामिल करवाया है। जोधा अकबर उनकी फिल्म हो या फिर क्रिस सीरीज की फिल्में हो या फिर आप उनकी फिल्म धूम, अ, 2 ले लें, hrithik roshan को जब जो रोल दिया गया ऐसा लगता है कि वो रोल जो है उनके लिए ही लिखा गया है। 2019 में उनकी फिल्म आई थी वॉर। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर बहुत जबरदस्त बिजनेस किया। वॉर फिल्म जो है साल 2019 की सबसे बड़ी, अ, फिल्म रही। इसके अलावा सुपर 30 उनकी फिल्म रिलीज हुई थी और सुपर 30 में भी ऋतिक ने बहुत धमाकेदार एक्टिंग की। उनकी एक्टिंग से वो फिल्म जो है उसने करीब 150 करोड़ से ज्यादा का बिजनेस किया। hrithik roshan के पर्सनल लाइफ की बात करें तो वो भी बहुत दिलचस्प रही हैं। बहुत सारी Bollywood एक्ट्रेसेस के साथ उनके लिंकअप्स की खबरें आई, तो वहीं उनकी शादी को लेकर भी एक तरह से वो लगातार खबरों में बने रहे। Bollywood में ऋतिक जैसे ही लॉन्च हुए उन्होंने, अ, शादी कर ली अपनी गर्लफ्रेंड सुज़ैन के साथ। उनकी शादी, अ, अच्छी चल ही रही थी, तभी उसी दौरान जो है उनका नाम करीना कपूर से जुड़ा। हालांकि बाद में अपनी शादी को बचाने के लिए hrithik roshan ने करीना से दूरी बना ली और लंबे समय तक उनका और सुज़ैन का साथ चलता रहा। करीब 13 साल तक इनकी शादी जो है अच्छी चली, लेकिन 2013 में इन दोनों के सेपरेशन की खबरें आईं और 2014 आते आते दोनों जो है लीगली अलग हो गए। भले ही ऋतिक और सुज़ैन अलग हो गए हैं, लेकिन अपने बच्चों की खातिर जो है ये, ये हमेशा साथ दिखते हैं। भले ही ये एक्स कपल है, लेकिन इनके बीच दोस्ती अभी भी है। पिछले दिनों जब कोरोना वायरस के दौरान जब लॉकडाउन हुआ था तो सुज़ैन जो है ऋतिक के साथ रहने उनके घर पहुंची। पूरे 3-4 महीने ये दोनों अपने बच्चों के साथ रहे और अभी भी हर वीकेंड पे जो है ऋतिक जो है अपना वक्त अपनी एक्स वाइफ सुज़ैन और अपने दोनों बेटों के साथ बिताते हैं। इसके अलावा आपको बताएं तो ऋतिक का नाम जो है Bollywood में जब वो फिल्म काइट की शूटिंग कर रहे थे तो बारबरा मोरी से जुड़ा था। यही नहीं, कटरीना कैफ से भी उनके लिंकअप्स की खबरें आई। बहुत सारी Bollywood की एक्ट्रेसेस ऐसी हैं जिनको कभी ना कभी ऋतिक पे क्रश रहा और वो जो है ऋतिक जो है उनके चाइल्डहुड क्रश रहे। फिलहाल ऋतिक ने अभी तक किसी भी फिल्म का ऐलान नहीं किया है, लेकिन लोगों को इंतजार है उनकी एक बड़ी फिल्म का। क्रिश 4 का ऐलान हुआ है, लेकिन क्रिश 4 में उनकी हीरोइन कौन होगी इस पर बहुत चर्चा तेज है। वहीं आपको बता दें कि इसके अलावा फाइटर नाम की उन्होंने एक फिल्म साइन कर रखी है और उस फिल्म, अ, को जो है वो सिद्धार्थ आनंद के साथ बनाएंगे। आपको बताएं ऋतिक कम फिल्में करते हैं, लेकिन ज़्यादातर फिल्में जो उनकी होती हैं वो अच्छी होती हैं, अच्छा असर छोड़ती हैं और बॉक्स ऑफिस पर सफल होती हैं। तो जब ऋतिक आपको बताएं Bollywood में लॉन्च हुए थे तब उस दौरान ये कहा जाता था कि hrithik roshan जब आए हैं तो Bollywood के बहुत सारे एक्टर्स की छुट्टी कर देंगे। हालांकि उनकी पहली फिल्म जितनी हिट रही, बाद के दिनों में उनकी बहुत सी फिल्में जो है फ्लॉप हो गई। उसके बाद फिर उनके पिता राकेश रोशन ने उनके लिए फिल्म बनाई कोई मिल गया, और कोई मिल गया जो है हिट रही और ऋतिक का करियर जो है एक बार फिर से पटरी पे आ गया। उसके बाद से ऋतिक जो है बहुत सोच समझकर फिल्में साइन करते हैं और जो भी फिल्म करते हैं ज़्यादातर उनकी फिल्में जो हैं वो हिट रहती हैं। अगर फिल्म बॉक्स ऑफिस पे नहीं सफल होती हैं तो कम से कम समीक्षक जो हैं उनकी सराहना ज़रूर करते हैं। तो इसमें कोई शक नहीं कि Bollywood के जब उम्दा एक्टर्स की गिनती होती है तो उसमें hrithik roshan जो है, अ, उनकी खूबसूरती, वो हैंडसम है, ये सब तो मायने रखता है, वो बेहतरीन डांसर है, ये भी, अ, सब मानते हैं कि उनके डांस के आगे बहुत सारे Bollywood के स्टार्स फीके पड़ जाते हैं। लेकिन ऋतिक जो है एक्टिंग के मामले में भी देखा जाए तो अजीमो शान शहंशाह हैं।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप entertainment की कोई भी खबर मिस ना करें। चाहे Bollywood और टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल, बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिब्रिटीज की डेटिंग, फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की gossip हो या कंट्रोवर्सीज, हर वीडियो मिलेगा E24 पर। तो फिर धमाकेदार entertainment के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए E24।